इनके लबे रंगी की इचाबरें थी के जिसने और क्यों के अड़िटाइस्मेंट करवाने वाला जानता है कि यह वीडियो उसके चैनल पर काफी लंबे टाइम तक रहने वाली है लेहाज अब वो इसको अच्छी रखम देता है मुझे कोई शक्स कहता है कि आप जो नेक्स्ट वीडियो रिकॉर्ड करेंगे उसके अंदर 30 सेगिन तक हमारे बारे में बता दीजिए इस एप्लिकेशन के बारे में तो वीडियो के स्टार्टिंग में आपने देखो बहुत सारे बताते हैं जी इस एप्लिकेशन का लिंक डि वह बिल्कुल सच हो कोई जादा मुबालगा करने के बाद यह जादा एक्स्ट्रा उसके बारे में बता कर उसमें जूट शामिल ना कर रहे हो तो इस तरीके से वह इंकमाने वाली जाइज होती है एक इसके अंदर जाइज इनकम होती है वह होता है लेकिन वह था सर्वेड आपने कभी देखा होगा कि यूटूब के विडियो शुरू होती है तो उसके कोई अडवर्टाइसमेंट नहीं आता बलके एक सवाल उसके पाथ जवाब आते हैं एक सर्वेड अडवर्टाइसमेंट होता और कुछ सेकिंड बाद उसको आपको कोई वी एक टिक करके उसको सर्वेड को चालू करें तो आप की इंकम जाइज होगी लेकिन मैंने इसकी मजबूरी अब पहले बयान कर सकते किस तरीके से से नहीं कर सकते इस तरीके से आप यहां भी मजबूर हो के इडवर्टाइसमेंट पाद देंदर सिर्फ से लगा सकते पिर भी अगर कोई ऐसा बं पाल्बात हो गई कि जो भी चैनल स्पॉंसर या करें तो इस तरीके से जाईजstyle 25 हो गई और स्कंद्र जाहिए चैनल स्वार स्वे पतनु कि जोईन्न बेटन तघर हमृट कि लीडियो बाले स्टायब्र कर 750 जिसको पीचे चोड़ कराई इस इस इसकी आ crystalljin जो होते हैं वह में सोर्स फिंकम फ्रॉम यूटूब चैनल यही वह सबसे बड़ी इंकम का सोर्स है जिसके लिए चैनल बनाया जाता है आप इसके अंदर देखते हों कि जब आप कोई वीडियो प्ले करेंगे तीन सेकिंड अड़ाइसमेंट आया को स्किप करेंगे वीडियो चा बनते हैं कि इसमें गंदे बेहुदा म्यूजिक वाले अड़ाइसमेंट इतने जादा आते हैं कि जिसके कोई हद नहीं लेहाज यह जो अड़ाइसमेंट इस पर आते हैं फिल्म के अड़ाइसमेंट होते हैं म्यूजिकली के होते हैं और ऐसी चीजों के हराम अड़ाइसमे कि अभी आपके चैनल से आपके इस्लामिक चैनल से जो है वो अनौसमेंट हो रहा है कि ये फिल्म इतने बज़ानी ये गाने इतने बज़ाना है तो इस तरीके से आप इसके इंदर जो हिस्सेदार बनते हैं गुनह की बात का ऐलान करने के लिए और अबर अबर आख वताला बात का एलान करना पसंद नहीं करता, मगर गानों का एलान, फिल्म का आईगी इसका एलान, बाकि नजाइज चीजों का एलान, और अड़िटाइसमेंट आपके चैनल के जरी हो रहा होता है, जो के नजाइज सबस्क्राइब ये है, इसलामिक चैनल चलाने वालों के लिए, कि इसलामिक चैनल इसलिए चलाते हैं और यह दावा करते हैं कि हम लोग जो है वो दीन का काम कर रहे हैं और वो जो है इमाम साहब की आलिम साहब की तकारीर वगेरा जो है अपने चैनल के पर अपलोड करते हैं और लोगों को नेकी की दावत देते हैं बुराई से बचने के पर वो advertisement mostly आ रहा होता है, musically कभी और वो भी, तो वीडियो शुरूरूने से पहले वो चीज़ आ रही होती है, और admin ने वीडियो किसलिए डाली है, कि वो दुनिया को बताए कि musically इस्तिमाल नहीं करना, वो दुनिया को बताए कि गाने इस्तिमाल नहीं करने, और उसके चैनल स अलामा साहब के बायान से पहले वो खुद दुनिया को बता रहा है कि यह application होता, इसको भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं, मतलब यह कि गुना का परचार हो रहा है, एलान हो रहा है, यह सारी बाते इसके चैनल से हो रही होती है, जो कि शरीयत के बिल्कुल खिलाफ है, हुआ कि थमनेल को पर लिखा था, हराम गोश्ट खाने की बुराइया लिखी हुई थी, और उसमें आलिम सापका फोटू लगा था, तो मैंने सुचे इसको सुन के देखता हूं, कि इसके अंदर इन्होंने क्या के फजीलत बताई है, हलाल खाने के और क्या के नहुसते बता आने लगा, और चिकन वगेरा के अडवर्टाइसमेंट उसके आने लगा, तो मैंने नोट यह चीज़ की, कि आप जिस टोपिक के उपर वीडियो होती है, तो यूटूब जो है उसी से मिक्स लेकर अडवर्टाइसमेंट उसको पर लगाता है, अब सोचना लिए बात यह है आपके चैनल प्यारा मौलाना साब यह एडवर्टाइसमेंट आपके चैनल प्यारा है, लेकिन सबस्वर बड़ी दिक्कत वाली बात यह है कि मौलाना साब को इसकी खबर ही नहीं होती, क्योंकि एडमी नजरात क्या करते हैं कहीं जाके जलसे वगरा मैं रिकॉर्डिंग कर लेकिन इसमें आलिम साब की क्या गलती कोई किसी की वीडियो लेकि डाल ले और अड़वर्टाजमेंट चला लिहाजब आलिम साब को जो है वो कह रहते लेकिन एक सोचने वाली बाते अकसर आप इस चीज को नोट करेंगे अगर गानों को रद किया जाएगा गानों के खिल गाना मेजिक नहीं सुनने गाने नहीं सुनने मगर एक जगा आप उनको गाने सुनाते हो उनको खबरदार कर देते हो जो गुना के काम जो है नई फिल्म नहीं आने वाली होती है पता नहीं होती है तो इसके बारे में खबरदार करते हो तो इसका मतलब यह है कि आप लोगो कुरान मुकदस में ऐसो लोगों के लिए लात अबर्ग वताला ने रिशात परमाया अत्ता मुरून अन्नासा बिल्बिर्री वतन सौना अन्फुसकुम के लोगों को भलाई का हुकम देते हो और अपनी जानों को भूल जाते हो तो इस आयत के तहट एडमिन हजरात जो है वो इसकी इंकम पूरी तरीके से हराम है और इसका खाना बिल्कुल नाजाइज है इससे खरीदा गया हर एक समान नाजाइज है चाहां वो जिसम पर औरने वाला कपड़ा हो या पेट में गया हुआ लुकमा हो तो यह सी हराम है इसको किसी सूरत अपने लिए जाइज नहीं कर स होता है अब एडमीन हज़राद ग़ूर कर लें कि जिननके हक में आने वाली इंकम है अब उसका क्या करना उसके बारे मैं भी survey मैं आगए चंद बाते बता अग हूल कि जो इंकम आपके पास आ चुकिए उसका क्किया हता है तो जो पैसा किसले हराम जर्याइब से के लिए क मगरी है कि किसी फकीर को सद्का करना चाए। को चैए यूट्यूब के कमाईports जो नाजाइज हराम होती है उससे आने विली झाम हिझा उसके ली होता है िसको वापस को करना तो नहीं मगर ये कि इसको फकीर को दे देना चाहिए यानि जो रकम आपने कमाई है उसको देना पड़ेगा हराम कमाई के लिए एक काइदा ये है कि कि जो गेर शराई जरीये से हासिल हो उसको वापस किया बगेर चारा नहीं लहाज़ जितनी भी हराम रकम किसी के पास आती है उसको ये वाजिब होता है कि वो किसी फकीर को सद्का करे यहां तक कि अगर उसने उसका कपड़ा खरीद लिया तो उसका कपड़े को भी दे देना फकीर को सद्का कर देना वाजिब होता है अगर उसने अपने लिए कोई ऐसी चीज़ खरीद ली जो औरता पहनता इस्तिमाल करता है तो उसको भी जो है वो दे देना चाहिए ये रकम इसके हक में बिल्कुल भी जाइज ने इससे खरीदा गया समान इसके हक में बिल्कुल चाहिए और इसमें सवाब की नियत करना यानी सद्का करते हैं यह सोचना है कि मुझे सवाब मिलेगा यह असलन हराम है यह कि बहुत सारे अगर अपनी आखरत की फिकर हो तो यह चीज मालुम करें है कि हराम की रकम अगर मस्जिद में सद्का देंगे तो वो क्या होगा इसलिए फतावा आलमगिरी के अंदर भी यह मसले बिल्कुल वाज़ है कि हराम की रकम को सद्गा करना और उस पे सवाब की नियत करना यह कुफ हिसाब इसका आपको देना ही पड़ेगा इसी तरीके से फतावा आलमगिरी के अंदर यह बात भी लिखे कि अगर किसी ने हराम रकम का सद्गा किया और फकीर ने यह समझता है कि वो हराम रकम उसको लिया और उसके लेने के बाद उसने दूआ दी और इस दूआ पे देने आमीन कहा लहाजा लेने और देने दोनों काफिर हो जाएंगे दार इसलाम चाहरीज हो जाएंगे तो गोर करना चाहिए बहुत सारे एडमिन जो इस चीज़ का लोगों के आगे यह आके कहते हैं किसी नेक का में सर्फ करते हैं मसलें यह के बहुत सारे को देखा भी गया कहीं पर मजार पर लंगर कर दिया यह कहीं कोई इतमाम कर दिया रोजा खुलवा दिया और किसी की शादी करवा दी जाइस काम करवा दिया फकीरों को दे दिया लोगों के अंदर बाड़ दिया मस्जिदों में दे दिया मदर्सों की रकम आदी मस्जिद में देने से खुद के लिए जाइज हो जाएगी अगर ऐसा होगा तो फिर लोग क्या करेंगे कि घर के अंदर अपने वालिद की जेम में से 500 और निकालेंगे 200 और रखेंगे 300 मस्जिद में दे देंगे तो क्या इस तरीके से चोरी करके कमाई गई हराम रकम ये खाना जाइज हो जाएगी इस तरीके से कितनी चोरियां आम हो जाएंगी कि जो नाजाइज जरीया है बच्चों को इसमें छूट मिलेगी अगर आप चैनल पर ये दर्स देने की कोशिश कर रहे हैं कि हम जो है जो कमाते हैं उसमें आदा पैसा मस्जिद में देते हों ये भी बात बिल्कुल घलत है आप चाहें से मस्जिद में दे या मदरसे में दे किसी भी सूरत ये रकम आपके हक में जाइज वो नहीं है लहाज़ा इन तमाम बाते बातों पर इस्लामिक चैनल चलाने वाले खुसुसान एडमिन हजरात को तो गोर कर लेना चाहि है कि बन्दा बरूसे कया मत अब बात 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 बनाया